दोस्तों नमस्कार, आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको डॉग की खुजली दूर करने का एक ऐसा स्प्रे घर पे बनाना बताऊंगा जो गर्मियों के मौसम के लिए विशेष है और इचिंग जैसी कोई भी चीज़ यानी स्किन डिजीज से रिलेटेड ऑल ओवर प्रॉब्लम्स को ये सॉल्व कर देगा। आपको करना क्या है, बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा, लेकिन जो दो तीन चीज़ें हैं उनको आप नोट कीजिएगा, याद रखिएगा। कभी भी इचिंग की प्रॉब्लम गर्मी के मौसम में आपके डॉग के साथ नहीं होगी। ये मैं जो काम बता रहा हूं आप सप्ताह में एक बार या सप्ताह में दो बार कर सकते हैं, किसी भी एज के डॉग्स के लिए कर सकते हैं। लेकिन जो छोटे पपीज़ है, तीन महीने से छोटे जिनको स्नान नहीं करवाना होता है, वहां पर इसका इस्तेमाल आप नहीं कीजिएगा। देखिए करना क्या है, आपको शुरुआत में सिंपल से करता हूं, नीम की पत्तियां तोड़ करके लानी है मात्र पचास ग्राम। याद रखिए पचास ग्राम नीम की पत्तियां तोड़ करके लानी है और उनको मिक्सर में अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेना है, तो उनका एक पेस्ट बन जाएगा। और ये जो पेस्ट बना है, इस पेस्ट को दो लीटर पानी में आप डाल दीजिए और उस पानी को बॉईल कीजिए। इस सप्ताह में दो बार की बात है, ज़्यादा मेहनत नहीं है। आप रख देंगे साइड में तो वो बर्नर पे बॉल बॉईल हो जाएगा। तो जब वो बॉईल होकर के आधा बच जाए यानी एक लीटर बच जाए, उस समय उस पानी को आप नीचे उतार दीजिए। नीचे उतार करके कपड़े से या छलनी से अच्छी तरीके से छान लीजिए। अब ये जो एक लीटर पानी है, इस एक लीटर पानी में आपको विनेगर डालना है, यानी सिरका डालना है, और वो भी कौन सा, एप्पल सीडर विनेगर। आपको नज़दीकी जो मार्केट है वहाँ एप्पल सीडर विनेगर मिल जाएगा, वो आप बीस एम एल डाल दीजिए। बीस एम एल, याद रखिए बीस एम एल उसमें डाल दीजिए। ये आपका स्प्रे तैयार हो गया। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, इसका इस्तेमाल आपको करना है अपने डॉग के शरीर पर आंखों को बचा करके, कान को बचा करके, और सब जगह आप स्प्रे कर दीजिए। कंप्लीटली रोम रोम में इसको पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिए कहीं पर अगर घाव है तो वहां आप एक बार थोड़ा सा लगा करके देख लीजिए। कई बार घाव अगर होता है और वहां ये लग जाता है तो कई बार एलर्जिक कंडीशन पैदा कर देता है, तो वो घाव का थोड़ा ध्यान रखिए। बाकी चाहे कोई सा भी कोट का डॉग है आप लगा सकते हैं कंप्लीटली। और पूरा आपने नम कर दिया। नम करने के बाद सिर्फ तीस मिनट आपको वेट करना है और अपने डॉग को किसी भी अच्छे डॉग शैम्पू से स्नान करवा देना है। हो गई बात। सप्ताह में या तो एक बार करवाइए या दो बार करवाइए, लेकिन सप्ताह में एक बार तो गर्मी के मौसम में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये काम होने के बाद आप क्या करेंगे, ये काम होने के बाद आपने नहला दिया और नहला करके फिर आप उसको बारीकी से एग्जामिन कीजिए। कहीं पर भी अगर कोई रैशेस है, कहीं पर भी कोई स्क्रैच है, कहीं पर भी स्किन लाल है, तो वहां आप नारियल का तेल जरूर हल्की सी परत बना दीजिए। पूरे शरीर पर नहीं लगाना है, वहीं लगाना है जहां पर स्क्रैच है। बस इतना सा काम कर लीजिए और ये स्प्रे गर्मी के मौसम में आपके डॉग को कभी भी इचिंग नहीं होने देगा।